दिवार के गिरने से दो बच्चों की मौत और चार घायल दवाखने में एडमिट आप देख रहे हैं NNC News वाखिया पेश आया है बाबुल रेटी नगर कॉलनी में जो राजेंदर नगर के दर्मियान आता है वहाँ पर ये हादसा पेश आया है हादसा पेश आने की वज़े पुराने मकानात पुराने दिवार होने की वज़े से जिसकी वज़े से एक घर के दो मासूम बच्चों की जान चले गई माँ अपने बच्चों के जुदाई पर उनकी मौत पर माँ अपना सिलसिला कर रोने लगी और उन दोनों बच्चों को दिवार कॉलैप्स होने की वज़े से दिवार उनके उपर गिरने से मोखे पर ही मौत हो गई और चार लोग गंबीर तरीके से सीरियस है जो जिनको दावाखाने में पहुँचा दिया गया लेकिन इन बच्चों को वापस अब नहीं आ सकते इन मा के पास आखिर ये हादसा कैसे पेश आया होगा आखिर वजे क्या हो सकती है पोलीस इसकी तहिकी खात कर रही है राजेंदर नगर पोलीस के ये कोलैप्स ये दिवार किस तरह से कोलैप्स हुआ है याने ये दिवारे पुरानी हो सकती है जिसकी वजे से दिवार का गिरना और उन बच्चों पर गिरकर वो बच्चे मौके पर मर जाना ये बहुत बड़ा हादसा है इसके घर वालों के बच्चों के लिए और इसके माबाब के लिए ये बड़ा दुप दख वाला वाखिया पेश आया है बाबुल दुटी नगर कॉलमी में जो राजेंदर नगर के पास है ऐसे हाथसात की वज़े से अपने बच्चों की जान चले गई आखिर बगर बारिश के मौसम में ही ऐसे हाथसात दिवार के गिरने से बच्चों की मौत हो रही है तो अब आने वाला जो मौसम है जून और जुलाई का ये बारिश का ये मांसून का मौसम है इस बारिश के मौसम में पता नहीं हैदराबाद में पुराने दीवारे कितने गिर सकती है और किन किन की जान जा सकती है मैं आपका दोश शेख अब्दुर रशीद NNC News सबस्राइब करें लाइक करें कॉमेंट करें जैहें